खेल ब्रमांड का पिंड में देखिया, जगत की भर्मना दूर भागी, अब एक प्रश्ण उठता है, क्या आंत्रिक मंडलों में जाया जा सकता हैं क्या? हाँ, इसके तो बड़े प्रमान मिलते हैं हमारी वानियों में, वेदों में, संतों की वानियों में, धर्मिशास्त्रों में, योगा वश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष थी मैंने ये स्थे के पहले भी उठा आ हैं, हमें आज इस पर जिंतन करना कि आवास तह दो है हमारे अन्दर ऐसे शरीर जो आंतरिक बर्मान्दों की यातरा कर सकते हैं, इस कार लग हमारे संतों ने भी किया है, मीरा भाई ने भी कहा है, मीरा मन मानी सुरत सहल अस्मानी सहल सपर को कहते हैं सुरत सहल अस्मानी यही बात सूरदास जी भी कह रहे हैं यही बात नाभा जी भी कह रहे हैं नाभा नब खेला और साहिब भी मानियों में कई जगे इसका उलेक कर रहे हैं खेल बर्मांड का पिंड में देखिया खेल बर्मांड का पिंड में देखिया जगत की भर्मना दूर भागी बाहरा वीतरा एक आकाश पत्र शुष्पना डोर तेह जाए लागी पवन को पर्लट कर शुन्न में घर किया धर में अधर भरपूर देखा कहें कभीर गुर्पूर की महर से तर्कुठी मजद दीदार दिखा क्या ये वास्ता विकता है और ये सब चीज़े आती है पितर तरपन में भी लोग शराद करते हैं ब्राह्मन को या किसी ग्यानी पुरुष को बुलाते है वो फिर दिवंगत आत्मा को आउट करता है अपने अंदर और कई जगे प्रेत आत्मा को अभी उल्ले खाता है जब कोई मर गया शरीर सोड़ गया फिर वो कैसे आ रहा है इसका मतलब है इस शरीर के अंदर बहुत रहसे बरे पड़े है सबसे बढ़कर के साहब दी मुली आइडले खेल बर्मान का पिंड में देखिया जगत की भर्मना दूर भागी बाहरा बीतरा एक आकाशवत शिश्मना जोर तेह जा लागी पवन को पलट कर शुने में घर किया वह पवन को पलट कर आईए हम देखते हैं कुछ तो प्रमान हमें सामने भी तो मिल रहे हैं आप हमें हैं जो निद्रावस्ता में पहुंच जाते हैं तो एक ऐसी इस्तिति आती है हम निद्रावस्ता में एक अलग जगत को देखते हैं हम सब चीजों का अवलोकन करते हैं वो हमें होते हैं वास्ता 2020 यह है कि उस नित्रा वस्ता में हमारी वस्ता बदल गई जब तक चैतन वस्ता विलूम नहीं होगी तब तक हम दुरमान के ख्याल नहीं देख सकते हम उन शरीरों को नहीं परव्ड कर सकते इस पर थोड़ा सा आज गंबीरता से चिंतन करते हैं जैसे ही हम निद्र आवस्ता का आभास इस जागरित आवस्ता में कभी नहीं कर सकते हैं शाहे कितना भी इंटेलिजेंट हो, और कितना भी बुद्धिमान क्यों नहीं हो, निद्रा अवस्ता में वो जो भी चीजे देखता है, उसे सत्य मानता है, अवस्ता का इतना बड़ा खेल है, इस तरह हम उस अवस्ता में कैसे जाएं, जिसमें हम ऐसे शरीर को प्राप्त करें क्या संभाव हैं, बिल्कुल संभाव हैं, आगे साहिब क्या कह रहा हैं, आप सुनें, जीवता मुए बिन, भेद पावे नहीं, जीवता मरे सु भेद पाए, आप देखें, जीवत मरे बहुत जल तरिये, जीवता मरना क्या कहीं, फांसी लगा कर थोड़ी मरना है, कहीं आत्मात्या थोड़ी करना है, नानक देव जी बहुता मरे में फर्मा रहे हैं, जीवत मरे बहुत जल तरिये, जीवत मरे बहुत जल तरिये, यहां दो शास्तों में उलेक हैं, आत्मात्या करने वाला प्रेति-उनी को परफ्ट करता है, वो प्रेति-उनी अधोगती है, तो फांसी लगा के मरना है क्या nap गईज़ी क्या जीवत मरने कामत्लब पзыनाओ होता है नैन बिन सैन और बैन बिन बोलना सैन कहते हैं इशारे को कभी कभी हम आँखों से इशारे करते हैं जब हम वहां कहीं ऐसी जगह आते हैं जहां वाणी नहीं बोलना है हम इशारे कर देते हैं इशारे की है ना सैन कहते हैं इशारे को वहां आँखें नहीं है इशारे है और बेंद बिन बोलना वानी के बिन बोलना है बाप प्रचन जाय चुड़ा आप में से कुछ लोगों ने गंगा इश्णन किया होगा जो गंगा इश्णन आप में किया होगा उससे नहाने के बाद आपने शरीर में एक अलग इस्थिति अन्गो कियों क्योंकि गंगा जी का जल कई परवतिय जड़ी बूटियों को सुपरश करता हुआ उनको दोता हुआ आता है निसंदे इसमें तो वास्तविक्ता भी है इसी प्रकार से बन्दो जब आंतर का वस्ताओं में मनिश्टे पोचता है वहां साहिब करें पाप प्रचंड दता हूं सब पाप दूल दे आते हैं कैसी वस्ता आती है आप देखते हैं लोग नहाने के समय पानी में विविद प्रकार के तरल पदार्तों का मिस्ट करते हैं दिवस और रेंट फिर एक ठान अरहे ग्यान अग्यान नहीं होई भाई अब क्या कह रहें जब तक आप इस सवस्ता में हैं उसका आबाज कभी नहीं हो सकता देखें यह जीवत कैसे मरें बड़ा साफ संकित दे रहे हैं जीवत मुवे बिना बेल पावे नहीं देखते हैं कैसे जीवत मरें मैं अक्सर मन के चारों अंगों पर बाचीत करता हूं मन बुद्धी चित हैंकार पर यह जगत ही इन से हैं कहत कभीर सुनो भाई साथो जगत बना है मन से और मना नगरा की बात हरे कोई कर रहे हैं मन दुष्टर भी है असाध्य साल लगता है यही बात जब वास्दी क्रशन जी ने अर्जुन से कहा कि मन का नगरा कर एक आत्मा का साकषद कार करो अब यहां एक तर्थे समझने की जरूरत है मन का नगरा करके आत्मा का साकषद कार करो आपकी आत्मा कहीं भी नहीं है, यहीं है इसे कहीं आहुत नहीं किया जा सकता, इसे विशर्जित भी नहीं कर सकते अब मना नग्रह के बाद जो बाकी बच्टा है, आत्मा है पर मना नग्रह क्यों कचिन है, सभी तो ध्यान के लिए बोल रहे हैं न ध्यानी वेद शास्त्र कहते है ध्यानी संत्वकाना इन अंत्रिक मसलों पर कोई बात चीद ने करते एकाद कहानी बता दिया एकाद चूटकला बता दिया जैसे फिल्म वाले नहीं है काफी मशाला डालते है जिससे आदमी उसमें रोचकता है आक्रशन है दिखता रहे एक शीज़ और मैंने बताई थी टियार्पी बढ़ाने के लिए ये न्यूयर्ट टाइम्स में एक लेग लिखा था जो एंकर्स हैं न्यूस बोलने वाले हैं उनकी वेश-बूशा पर उनने आप रिक्षिकिया था आप खुद देखना हो अगर एक कोलगेट की एड़िटाइस्मेंट होती है ना उसमें भी एक पहले चोटी सी डान्स दिखा जाती है भाई डान्स और कोलगेट का क्या सम्मन्द है आप कोलगेट के गुण बताएं कैसे बनाएं ये बताएं उसके लाब बताएं डान्स क्यों क्योंकि आज आदमी जानता है नगनता की तरफ आदमी का ध्यान बहुत है अब न्यूयर्क टाइम से ये लिख रहा है इससे बड़ा नुकसान है क्योंकि जब प्रवाज़का की तरफ वो बोल रही हैं देख रहे हैं तो आदमी का ध्यान उसके कपड़ों और आड़े टेड़े वेस्तर पहने वो इस तरफ जादा जाता है तो बीच में उसका जो लिशनिंग पावर है वो बढ़ जाता है इसलिए वो न्यूस ठीक से नहीं समझ पाएगा ये मेरा उद्गोश नहीं है ये तो नियूयर्क ट्रैम्स नहीं लिखा है और आप देखें इसको पर साज को तो मारन धायर जूट कहा नहीं जाई संतों आप संकल को भी रोक सकते हैं थोड़ी देर पर वो भी बड़ा दुश्तर है मन आप बुद्धी को भी थोड़ा नियंत्रन कर सकते हैं लेकिन आप सोचे कि हमेशा आप नियंत्रन करेंगा नहीं साहिब ने इस पर एक शब्द बोल दिया पलटत बुद्धिन लागत बेरी बेर कहते हैं टाइम को दिमाग पलटने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है आप देखते हैं कभी कभी ऐसे भी लोग हैं जिनके सिवा आप कभी रहते ही नहीं थे जी नहीं पाते थे और समय बदलने के साथ कभी कभी वो शत्रु बन जाते हैं जिने आप देखना नहीं च कालंतर में उनसे नफरत हो जाती है इस तरह नहीं रहता है चलो ठीक है थोड़ी देर कि आप नियंद्रण कर सकते हैं कि बुद्धी पर भी कि चित पर लेकिन एंकार पर नहीं बुजरुक लोग पहले कहते थे कि भाई सांप को मार के फेकना नहीं है पहली बात तो नियमांसार सांप किसान का मित्र है और गिल्लेहरी किसान की शतर है सांप खेती बाड़ी को कोई नुक्सान नहीं करता है और भी नुक्सान करने वाली जियों को चूहों को वो रून कर खा ले गिलहरी बहुत लिक्सान करते है तो पुराने लोग कहते थे सांप को मारने के बाद मैं इस पक्ष में नहीं हूँ पर इसमें एक टेक्निकल बात है उसको खुला नहीं फेको वो फिर जिन्दा हो जाएगा उसको जमीन में दबा दो खुला फेकना हानी का रखे है उसके कांटे भी रहेंगे मांस तो खा जाएंगे जीव जन्तु वो कांटे भी जरी ले होते हैं अब सांप क्या खुला फेकने से हवा से फिर जिन्दा हो जाएगा हाँ मैं तर्क देता हूँ दीपावली का दीप जलने के बाद ठंडक शुरू हो जाती है मध्य भारत में उत्तर प्रदेश बेहार आदी में और कई प्रांते हैं राजस्तान आदी में उसके बार सांप भूमी गत हो जाता है जब भूमी गत होता है तो फिर आहार क्या डायट क्या लेता है इसका मतलब उसके शरीर में एक सिस्टम है वो पवन से पूरी ताकत ले लेता है पवन में ताकत है जिसमें भी रखते है जिसमें भी रखते है उसे अक्सिजन की जरूरत है अब मचली में रखते है हेल में भी रखता है यह कहां से औ्सें लेती इनकी बाड़ी में शिष्टम है वो पानी से औज निकाल देती उनके शरीर में शिष्टम है वो जल्दस अखी दिनकालती और जल्ड व्रति जो गैसौन emission है और oxygen बड़ा ज़रूर है हमारे जीवन के लिए इसका मतलब है सांप उस समय हवा से शक्ति लेता है पर वो शक्ति उसको कितनी चाहिए जब वो भूमी करता है तो ज़्यादा activity नहीं करता है क्या technology है जितनी जीवन शरीर को जीवित रखने के लिए energy चाहिए वो उतनी हवा से ले लेता है moment तो करता नहीं है जब रमीन के अंदर है no moment इसलिए आपने जिस सांप को मरा हुआ मान कर फैद दिया पूरा नहीं मरा है वो अपनी और जा फिर संग्रीद करेगा ये चीज़ मेरा अपना भी अन्भव है किसी ने एक सांप को मार कर फिटार था किंग कोब्रा फिक दिया था दो चार गंटे बाद महां वो सांप नहीं था इस तरह मैं ये बताने जा रहा हूँ कि मन का जो चौथा रूप है आप चित को भी थोड़ी दर कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन मन का चौथा रूप बड़ा असाध्या है एंकार एक्टिविटी अब आप यहां ये रह से समझेगा कि क्यों कर रहे हैं साहब बोलें जीवते मुए बिना भेद पा भी नहीं इस ऐसी चीजों को कोई उठा ही नहीं रहा है तो चौथा मन का रूप है एंकार क्यों असाध्या मन वो समझना यही बात तो वाजदे क्रिशन से अर्जुन ने साप कहा कि हे वाजदेवन उद्धी मन्थन है समझर का मन्थन असंभवा तदब भी संभवा फिर भी हो सकता है कुछ प्रयास कर सकता हूं वायोर भी गठंती हवा की गांट मानना मुश्किल है उसके लिए उद्योग कर सकता हूं शुन्या भंजना शुन्या को तोड़ना असाध्या है आप देखो कहीं बंबलाश्ट हुआ शुन्या को कुछ नहीं है सरुआ इस पेस तो वही रहान लेकिन हे वाजदे कृष्णा मन प्रमथन है किसी भी प्रकार से बस में नहीं आने वाजदे कृष्णा ने कहा अर्जन ऐसा नहीं है युक्ती और प्रयास से मन आदिन हो सकता है और ये शास्त्रों में मिल रहा है इतना आसान नहीं है कई हमारे रिशी मुनी पूरवजों ने गोर तपस से है की बाद में मन ने विश्लित कर दिया यहां साहिब कह रहे है मन पर जो अस्वार है ऐसा वरला कोई कबीरा ऐसा वरला कोई मन पर जो अस्वार है ऐसा वरला कोई अब यहां साहिब क्या कह रहे है जीवत मुए बिना भेत पावे ने इस जीवता मरे सो भेत पारे जीवता कैसे मरे मन का चौथा रूप एंकार है एक्टिविटी अब जीवत मरना समझेगा एक्टिविटी नानक देव जी फर्मा रहे हैं जीवत मर ये बहुत जलतरी साहिब भी कह रहे हैं जा मरने से डगड़े मेरे मन आनन्द कम मर हूं कम पाव हूं पूरन पर्मानन मरना क्या है शरीर की समस्त क्रियाओं को इस्टाफ कर देना जब आदमी मर जाता है शरीर निश्प्रान हो जाता है अब ये कैसे जीवत मन रहा है हमारे शरीर की उर्जा का स्रोत ही स्वांस है अभी ये कंप्यूटर चल रहा है LED चल रहे है माइक चल रहे है पूरे वर्ल में मेरा प्रोग्रम टेली का स्वांस है इसमें बिजली चले जाए पूरा खतम है पर इस तरह शरीर की उर्जा स्वांस है मैंने दस वाईयों का भी कई बार उलिक किया है अपान समान उदान प्राण सर्वतन जान देटत किरकिल नाग धनिंजे सबल आदी ये पूरी वाईयों में इस शरीर के अंदर काम कर रही है अब यहां साहिब क्या कर रहे है ये स्वांसाओं का आवर्तन प्रावर्तन कैसे होता है आगया चक्र में आत्मा का भास है ये तो वेद भी बूल लाए यहां आत्म दे एक उरजा दे रहा है शरीर को सीधी स्वांस वो लेकर के पेट में पहुचाता है नाभी में स्वांस खुद नहीं चल रही ही स्वांस लेना क्रिया है इसी स्वांस के द्वारा फिर पूरा शरीच चेतर ने इसलिए जब किसी की मृत्व होती है तो हम सब लोग कहते है यह अम्राज इसके प्राण निकल के लेगा वास्तविकता क्या है प्राण अंदर में है आप कहेंगे यह क्या ऐसा हो आप बिर्मित कर रहे है मूल प्राण आपके अंदर में आपकी आत्मा में है पहला वोई आत्मा प्राणों को लेने के लिए उर्जा दे रही है मुर्दे को कितना भी रखो वेंटिलेटर पर रखो वो कृत्म सौंस आएगी लेकिन मूल सौंस मूल प्राण निकल गए है अब शुष्पना का भेद यहां आ रहा है हम जो भी सौंस ले रहे हैं नाभी में पहुचते हैं इसको पलट दिया इंडा और पिंगला से जब तक सौंस चल रही है तब तक आप शरीर है अब यहां साहिब एक शब्त करें इंडा पिंगला शुक्मना सम करे अर्द और उर्दविच ध्यान लावे कहे कबीर सो संत नर्भे हुआ जनम और मन का भरा महान यह सोभा भी को जाएगी यह कैसे हो जाती है भजन से सोभा भी को जाएगी आप देखते हैं आदमी चाहे साइकल चलाना सीखता है या गाड़ी चलाना सीखता है या बच्चा जमीन पर चलना सीखता है तो परफेक्ट नहीं होता है लेकिन करत-करत अभ्यास के जडबत होत सुजान रस्री आवजजात से सिलापर पढ़त निशान इस तरह जब ये स्वांस उर्दमकी हो जाती है अब उर्दमकी कैसे हुई गुर भीद देता है शेश्मना कुलने का स्वांस सुरत एक डूरी लाए अजर अमर होई लोक सिधावे स्वांस सुरत एक डूरी लाए अजर अमर होई लोक सिधावे जब बच्छा प्रारम्भी के स्थिती में चलना सीखता है तो उसको कहीं वाकर दे देते है हमारे टाइम पर लकड़ी का एक गाड़ा होता था पीछे दो पई आगे एक पईया होता था उसके साहरे चलता था, खेरता था आजकल जमाना बदल गया दीरे दीरे उसको उससे अभ्यास मिल जाता है और माँ तो उंगली भी पकड़ती है लेकिन माँ सरफ एक साहरा दे सकती है चलना तो बच्छे ने हैं क्योंकि चलने के लिए एक प्रक्रिया है हमारी उंगलीों में इतने मोड हैं आप देखें मोड हैं ना जब हम चलते हैं ऐसे ही पैर की उंगलीों में भी हैं तीन हम जमीन को पकड़ते हैं बच्चा जमीन पकड़ना नहीं जानता है चलते चलते गिर पड़ता है और ये कैसे सीखेगा माँ नहीं सिखा सकती है गिरते गिरते संबल संबलते उसको पता चलता है जब भी आदमी गिरता है आप एक चीज दिखना जब भी इंसान गिरता है एक क्रिया करता है हाथों का सारा ले ले लेता है बचने के लिए इस तरह मैं एरपोर्ट की बात बता रहा हूँ तो वहाँ पर थोड़ा थोड़ी देर सोने के लिए भी जगे होती है बैड होते है लंबा टाइम अगर अगर इंसान ठक गया है तो वहाँ लेटता है तो एक जगे मैं भी लेटा था फ्लाइट डेट हो गई थी बगल वाली चाहर पईपर एक मेडम लेटी थी मेडम भी क्या मेडम थी वो पूरा जो बना हुआ तो लेटने का उसको बहुत कम पढ़ रहा था वो एक हिस्सा देहनी तरफ ऐसे ही था उसका एक हिस्सा बाही तरफ था बस कमर वाला हिस्सा यानि इतनी फैटी थी बस कमर वाला हिस्सा जो था वो उस बेट पर था हमारा जैसा आदमी तो पूरा लेट जाए उसके बाद भी थोड़ी सी जगह तो रहती है। उदर जगह नहीं थी। मैडम लगी हुई थी। इस्मार्ट पॉन फर। दुनिया में इस्मार्ट पॉन में सबसे ज़्यादा टाइम व्यक करते हैं। अमेरिकन लोग छे सिक्स पैंट कुछ अवर और भारती है सिकेंड नमबर हैं। फाइप पैंट कुछ अवर वो वेश्ट करते हैं। बड़ा हो बूड़ा हो कोई भी हो। वह से में लगी थी। तीन वच्चे थी में डिम के। एक थोड़ा बड़ा था पांचे साल का। एक शारेक साल का होगा जो छोटा था दो धाई साल का था। तो खेल रहे थे एरपोर्ट पर खुली जगे बिली। खेलते खेलते मेरी नजर बच्चों पर थी। पर मेडम बेकबर दी। वह ऐसे रमी हुई थी। स्मार्टफोन में। अब मैं साधा रहता हूं, मुझे कोई जानता ही नहीं। सेलेबिटी में मैं विश्वास नहीं रखता हूं। लोगों मैंनू निंदो, मैंनू निंदो। जितना आप लोगों की प्रशंसा से खुश होंगे न। उतना ही आप आहत हो जाएंगे जब आपका कोई ब्रोध करेगा। और मैंने कई बार बोला, जो अपना ब्रोध नहीं सुन सकता है, वह बहुत कमजोर होता है, बहुत कमजोर आदमी आता है। उसमें विवेक शक्ती नहीं है। बच्चा रोने लगा वो छोटा गिर गया कहीं। चार साल वाले ने कहीं उसको कुछ ठेला दे दिया है, वो गिर गया। जब गिर गया तो उसकी टांग थोड़ी यूं मुडी। बच्चा रोने लगा बहुत। मैंने देखा इसको मरोडा तेज आया है। लेकिन जो महाल लेटी हुई थी उसको इससे कुछ देना देना ने है। मैंने कहा आप लेडी ऐससे क्या बात्चीत करना है। आजकल तो किसी से बोलने में भी डर लगता है। मैंने कहा मेडम आप के बच्चे को थोड़ी चोट लगरी रो रहा है। बोला वह ठीक हो जाएंगा आप चुप हो जाएंगा। मैंने कहा नए। यह जब गिरा हैं जादा विलाब के साथ रो रहा हैं। इसकी टांग बुड गई है। पटपटा गिरा हैं थोड़ा आप इसको देखो तो वहां से वो बड़े वालों को कह रहे हैं ए चुनू उस मुन्नू को दे ले तो आईए मैं बताता हूं वो भजन करते करते एक आईडे आ जाएगा अरे हारे पल्टू ग्यान भूम की बीच चलतना उल्टी स्वासा जब ये सुमनर्ज की विदी गुरु देता है स्वासारत एक डौरी लाइड अजर अमरों लोग सिधा तो वो धीरे धीरे पूरी उर्चा जो है उपर की तरफ चली जाती हज़ारों जगे पर इसका उलेक संतों ने किया दुनिया नहीं समझती है कई पंथों में शश्मना का राग पीटते हैं मैं पूछता हूँ भिया शश्मना कहां पर है तो वो कहते हैं बीच में एक नाड़ी है कैसे खुलती है गुरुजी ने बोला है बताना नहीं है वास्त विकता ही है उनमें से किसी को पता ही नहीं है फिर उन पंथ और मार्गों के धुरंदर भी मेरे से जुड़े जो वेक शीलते हैं उनसे पूछा बोला कख नहीं पता है तो सौभाविक फिर क्या हो जाता है ऐसा ही भजन हो जाता है जाप मरे अच्पा मरे अनेद भी मर जाए जब आदमी को चलना आ जाता है ना तो आटोमेटिक सभी काम करते हुए भी वो जमीन भी पकड़ रहा है काम उंगलियां वो कर रही रही है अंगलियां वो काम कर रही है ठीक वैसा ही हुआ करत-करत अभ्यास के जडमत हो सुजान रस्री आवद जाते सिला पर पड़त निशान आप देखते हैं अच्छे परफेक्ट ड्राइवर है बातचीत भी करते हैं गाड़ी भी चला देते हैं इसी प्रकार से फिर ये पाउं और प्रलक के आरती कौन से आरती रहन दिन संत का लेगा चण सुम्रेज चण भीस रही है भी सुम्रेज आटूमेटिक एक आटूमसी बन जाती है सौभाविक स्वांस उस तरफ चलने लगते अब नीचे क्या होगा उसको लगेगा बाडी मेरी स्पन्दन हीन है लेकिन इतनी स्पन्दन हीन नहीं है वाइटल अर्गन भी काम करेंगे लेकिन रहता अलग है रहे निर्दुन्द वो धुन्द व्यापे नहीं वाग्या बात है श्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् ले आई तो इस तरह से जब ये शुष्मिदा नाड़ी पूरी स्वांसाफ शुन्य में जाकर समाती है एक बोड़ी मिल जाती है यहां साहब पर एक शर्ट की पुष्टी कर रहे हैं सुन्न महल की फेरी देई उसो वहरागी पक्का हुई नासुख विद्या के पड़े सहिजो भाई कह रहे हैं नासुख बाद विबाद सहिजो संतसुई कह लागी शुन्य समात है अब ये शुन्य समात हुई उस समय अवस्ता ये चेतन बदल जाती है तुरिया अवस्ता में आ जाता है एक और शरीर मिल जाता है जिसके दोरा वो अ इस तरह इस्टाट वहीं से होती है, इसलिए क्यों बिटकता फिर रहा है, तू तलाश यार में रास्ता शहरग में हैं दिल बर पे जाने के लिए, मुर्शिदे कामिल सिबिल सिद्क और सबूरी सितक ही वो तुझे देगा फहम, फहम भे शहरग में जाने के लिए, तो इस तर मैं आपको बताता हूं, एक परिवार गया, डूबई, जब डूबई गया, मेरा बती चाहिए, मैं उससे पूछता हूं, क्या कर रहे, तो कभी कह रहा है, एक बगीचे में गय थे, कभी कह रहा है, कि बीच पर गय थे, कभी कह रहा है, कि बीच पर गय थे, कभी कह रहा था, ये तो सब यहां में है, नैना अभिराम दरिश्ट देखते हैं, इसको यह आनंद मानते हैं लोगे, कुछ नहीं है, इस शरीर में तो सब कुछ है, या घट बीतर साथ समुंदर, अंदर गुसोना, बाच के बढ़कते सिद्धनाई, या घट बीतर नौलकतारे यही में सूरच चन्दा, या घट बीतर बाग बगी चे यही पर सी चन्हारा, तो जब आदमे आंतरक संसार में वो रोमांच रहसे देखते हैं, ये बाहर के दुनिया फीकी लगती है, पलट वजूद में अजब विश्राम है, यह वा जी जीवत मरना, पर साच कहो तो महरंगाई, जूट क के अंदर हैं, आप अपने में जाओ, एक विश्राम है वहाँ, अजीव विश्राम है, बस पलट वजूद में अजब विश्राम में होई, मौजूद तो समझ आए, छमा चाहता हूँ, समय हो रहा है, कल पुझे में हाज़र हो जाओंगा, साहिवाने,